आप देख रहे हैं रफ्तार न्यूज चैनल सबसे तेज सबसे आगे। उत्तर प्रदेश में रामपुर ब्लॉक में देवरिया जनपद के अंदर तीसरा चरण का मतदान हो रहा है। बहुत शांतिपूर्वक मतदान होना। हम यहाँ मौजूद हैं ग्राम सभा पिपराइच में। हम बोलेंगे भाई साहब हमारे सहयोगी को दिखाएँगे जरा किस तरह से कोरोना काल के लिए लोग बाग खड़े हैं यहाँ पे और अपना अपना मास्क लगा के खड़े हैं और दो गज की दूरी मास्क है जरूरी, जो केंद्र केंद्र सरकार की सबसे बड़ा सजेशन है कोरोना काल के लिए, उस तरीके से लोग यहाँ पे मौजूद हैं। शांतिपूर्वक मतदान हो रहा है यहाँ पे और पिपराइच गांव के अंदर प्रधान पद और जिला पंचायत का चुनाव होना है और चुनाव के वोटिंग आज डाली जा रही है। सात बजे से मतदान चालू है, शाम के पाँच बजे तक मतदान होगा और शांतिपूर्वक होगा। प्रशासन यहाँ पे मौजूद है, प्रशासन अपनी कार्रवाई कर रही है, प्रशासन सबको सजेशन दे रही है, कोरोना काल के लिए भी दे रही है और जो बुजुर्ग आ रहे हैं उनके लिए भी बोल रही है। आप देख रहे हैं देवरिया से निगम पांडे की रिपोर्ट रफ्तार न्यूज चैनल के साथ।
उत्तर प्रदेश के देवरिया जनपद के अंदर तीसरे चरण का मतदान शुरू हो गया है। मतदान सुबह सात बजे से चालू है और शाम को पाँच बजे तक रहेगा। हम आपको बताते चले, जिला पंचायत का भी चुनाव और ग्राम प्रधान का भी चुनाव हो रहा है। एक साथ में दोनों का चुनाव हो रहा है। वहीं गाँव वासियों ने बढ़ चढ़कर चुनाव में आकर अपना वोट डाल रहे हैं। किसको चुनेंगे और किसको धुनेंगे ये तो दो मई को ही जानकारी मिल पाएगी। लेकिन फिलहाल जिस तरीके से प्रशासनिक और हर तरीके से पुलिस प्रशासन भी यहाँ मौजूद है, जो लोग यहाँ आ रहे हैं बिना मास्क के नहीं हैं, उनके बाहर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ बोटिंग वगैरह डाले जा रहे हैं। पुलिस मुस्तैद है, उसी तरीके से लाइन लगाई गई है। आप देख सकते हैं कि लाइनों में भी किस तरीके से यहाँ लोग खड़े हुए आपको नजर आ जाएँगे। बिना मास्क के एक भी आदमी आपको दिखाई नहीं देगा, क्योंकि इस कोरोना काल में बचना और बचाना भी बहुत ज़रूरी है। वहीं हम आपको बताते चलें, जिस तरीके से यहाँ लोग वोट गिरने के लिए आ रहे हैं, तकरीबन अब तक 15 से 20 परसेंट वोटिंग हो चुकी है और शाम को 5 बजे तक वोटिंग होनी है। तो इसमें तकरीबन अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ज़्यादा भी नहीं तो पैंसठ और 70 परसेंट के करीब वोटिंग होगी, जिस तरीके से यहाँ वोट डल रही हैं। कहीं ना कहीं केंद्र सरकार और राज्य सरकार भी इसमें सहयोग कर रही हैं, क्योंकि इस कोरोना काल से कैसे बचा जाए, चुनाव जिस तरीके से हो रहे हैं कहीं ना कहीं उनको भी गौर से देखा जा रहा है। लोग लंबी लंबी कतारें ले कतारों में खड़े हैं। आप देख सकते हैं अपना वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड अपने हाथ में लेकर खड़े हुए हैं। एक तरफ महिलाएँ हैं तो दूसरी तरफ जेंट्स खड़े हुए हैं। इसी तरीके से यहाँ वोटिंग हो रही है। वहीं हम साथ में आपको बता दें,
क्या दिख रहा है?
देखिए, मैं धनंजय राव भारतीय जनता पार्टी से वार्ड नंबर ग्यारह से जिला पंचायत सदस्य पद का प्रत्याशी हूँ और भविष्य का मैं जिला पंचायत के चेयरमैन पद का भी उम्मीदवार हूँ। तो इसलिए जनता ने ये मन बना लिया है कि हम सदस्य का नहीं, अध्यक्ष का चुनाव करेंगे। जब हमारे वार्ड में ऑलरेडी एक अध्यक्ष का उम्मीदवार है और मजबूत उम्मीदवार है तो हम अध्यक्ष के उम्मीदवार को कैंची चुनाव चिन्ह पर वोट देंगे।
क्या लग रहा है सुबह से जो भीड़ लगी है मतदान केंद्रों पर?
जो मैं घूम के आ रहा हूँ, अभी मैं परसिया मल होते हुए भीमपुर वगैरह सब घूमते हुए, गौतम चकमठिया वगैरह से घूमते हुए यहाँ आ रहा हूँ। एक तरफा रुझान कैंची के पक्ष में जा रहा है और जनता शांतिप्रिय तरीके से मतदान कर रही है।
क्या क्या रहेगा अगर आप जीत रहे चुनाव तो क्या रहेगा आपके क्षेत्र के लिए विकास?
देखिए, मेरा ये है कि अगर मैं ये जीत के आता हूँ चुनाव तो मैं जिला पंचायत का चेयरमैन बनूंगा और वार्ड नंबर ग्यारह को उत्तर प्रदेश का आदर्श वार्ड बनवाऊंगा, बहुत सुंदर वार्ड बनाऊंगा।